मैंने तो आज तक नहीं बोला भाई मैं क्रिकेट एक्सपर्ट हूं, मैं तो सीधा बोलता हूं बाबर की तारीफ करके जो है ना मैंने अपनी दुकान चलाई हुई है, मैं तो बाबर का फैन हूं। अब मेरे को बोलो कि व्यूज के लिए करता, मैं मुंह पे बोलता हूं, लेकिन इतना हैसियत है ना बोलने का, इतना सच्चाई है कि पैसा कमा भी रहा हूं ना, बाबर के नाम पे पैसा कमा रहा हूं, मुंह पे बोल रहा हूं मैं, ये एक्सेप्ट भी करता हूं और ये बाबर के फैंस मुझे जानते भी है। अगर विराट कोहली आज फेल हुआ है तो अपना नो बॉल में थोड़ा तो दम रखा कर भाई, कि बोला कर कि भाई आज विराट कोहली को चेंज करना चाहिए था, नहीं कर पाया, आज फ्लॉप हो गया। तू जब भी विराट कोहली फेल होता है ये क्यों गिनवाने लगता है? विराट कोहली ने सात सौ पैंसठ रन तो वर्ल्ड कप में बनाए थे ना, मतलब ये कौन सा एक्सक्यूज हो गया भाई? बाबर के लिए तो तेरा बहुत ज्यादा मुंह चलता रहता, बिना कान वाले जुबान चलता रहता है। बाबर को तो छठे नंबर पे आना चाहिए, बाबर को तो सातवें नंबर पे आना चाहिए। सबके वीडियो जाके देखो, किसी ने भी नहीं बोला होगा, विराट कोहली पे बात तक नहीं की होगी। यही काम अगर babar azam ने किया होता और babar azam सोलह बॉल पे बाईस रन बना के आउट होता तो आज babar azam के ना कसम से बता रहा हूं, हर किसी का ये हेडलाइन बनता, babar azam can't chase, babar azam आ, रन बना नहीं सकता, babar azam अपने लिए खेलता है। अभी पीएसएल हुआ था ना, मैंने भी देखा था कौन क्या बोल रहा था। ये सारे के सारे विराट कोहली के फैंस ना उस समय babar azam की नाकामयाबी की दुआएं कर रहे थे और हर पेशावर ज़ल्मी के मैच हारने के बाद ये लोग ट्रोलिंग कर रहे थे babar azam के। अभी भी बाबर खेलता है ना इंडिया के खिलाफ, मेरे को ये डर लगा हुआ रहता है कहीं ये बंदा टिक ना जाए, ये टिक ना जाए, पता चला कि मैच जिता के लेके जाएगा। एक सौ तिरासी चेज करना था, विराट कोहली ने सोलह बॉल पे बाईस रन की पारी खेली, दो चौके एक छक्के लगाए, ठीक है, और आज आरसीबी की टीम मैच हार गई। अब जरा सोचना सोचना कि पाकिस्तान का कौन सा ऐसा यूट्यूबर है जो आज विराट कोहली के इस नॉक पर कुछ बोला हो या सवाल खड़े किए हो। फुरकान भट्टी, एक बात मुझे आप बता दें कि जब विराट कोहली फेल होता है तो तब आप जो है ये बात क्यों करने लगते हैं कि विराट कोहली आज भी रिटायर हो जाए तो वो Brian Lara, Javed Miandad, great of the game जो है उनके साथ खड़े होंगे। भाई तू इस मैच के बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन दे रहा है ना, तू क्रिकेट एक्सपर्ट है ना, तो इस मैच में क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं हुआ, कौन फेल हुआ, तो बराबर को criticism करोगे ना। अगर विराट कोहली आज फेल हुआ है तो अपना नो बॉल में थोड़ा तो दम रखा कर भाई, कि बोला कर कि भाई आज विराट कोहली को चेंज करना चाहिए था, नहीं कर पाया, आज फ्लॉप हो गया। तू जब भी विराट कोहली फेल होता है ये क्यों गिनवाने लगता है? विराट कोहली ने सात सौ पैंसठ रन तो वर्ल्ड कप में बनाए थे ना, मतलब ये कौन सा एक्सक्यूज हो गया भाई?
चल रहा है आईपीएल, बात कर रहे हो वर्ल्ड कप का, आज फेल हुआ तेरा वीडियो मैंने देखा, उसमें क्या बोल रहा है, virat kohli पे मैं आऊंगा, और लेकिन virat kohli जो है आज भी अगर रिटायर हो जाए ना तो ग्रेट ऑफ द गेम में होगा। है क्या होगा भाई? पूरी दुनिया को पता है वो ग्रेटेस्ट ऑफ द गेम है, मॉडर्न डे ग्रेट है, पूरी दुनिया को पता है। लेकिन ये कौन सा एक्सक्यूज हो गया? बाबर के लिए तो तेरा बहुत ज्यादा मुंह चलता रहता, बिना कान वाले जुबान चलता रहता है। बाबर को तो छठे नंबर पे आना चाहिए, बाबर को तो सातवें नंबर पे आना चाहिए। सबके वीडियो जाके देखो, किसी ने भी नहीं बोला होगा, virat kohli पे बात तक नहीं की होगी। यही काम अगर babar azam ने किया होता और babar azam 16 बॉल पे 22 रन बना के आउट होता, तो आज babar azam के ना कसम से बता रहा हूं, हर किसी का ये हेडलाइन बनता, babar azam can't chase, babar azam run बना नहीं सकता, babar azam अपने लिए खेलता है। 16 बॉल पे 22 रन babar azam ने बनाए होते ना, babar azam अपना देखो घंटे ने अपनी टीम को धोखा दे दिया, एक बार फिर से मैच हरवा दिया। अभी पीएसएल हुआ था ना, मैंने भी देखा था कौन क्या बोल रहा था। ये सारे के सारे virat kohli के फैंस ना उस समय babar azam की नाकामयाबी की दुआएं कर रहे थे और हर पेशावर ज़ल्मी के मैच हारने के बाद ये लोग ट्रोलिंग कर रहे थे babar azam के, babar azam के स्ट्राइक रेट पे, babar azam किस बॉलर को आ, खेला है, सब चीज पे ट्रोलिंग कर रहे थे। और पता है शुक्र क्या है, पहले होता है पीएसएल, उसके बाद होता है आईपीएल, और पीएसएल में तो बाबर की टीम ने अच्छा परफॉर्म किया लास्ट दो ईयर से, और बाबर ने भी अच्छा परफॉर्म किया हुआ है। अब आरसीबी की वजह से भी लंके लगे हुए रहते, तो मैं ये सोच रहा था पीएसएल के टाइम में कि ये जितनी ट्रोलिंग अभी कर रहे हैं, ये इनका आईपीएल में इनका खुद प्रोग्राम और जाना है। और देख लो आरसीबी की टीम के, आरसीबी की टीम को तो virat kohli पे बोलना नहीं चाहता, हमारे देश की शान है यार, यार बहुत बड़ा प्लेयर है यार, आई लव हिम। लेकिन उनके फैंस ना भाई, उनके फैंस ना, उनके फैंस का कुछ नहीं किया जा सकता। अभी भी बाबर खेलता है ना इंडिया के खिलाफ, मेरे को ये डर लगा हुआ रहता है कहीं ये बंदा टिक ना जाए, ये टिक ना जाए, पता चला कि मैच जिता के लेके जाएगा। वो एक बार टिक गया था, एक सौ बावन वाला हाल हो गया था। मैं नहीं चाहता इंडिया के खिलाफ जब मैच होता है ना, मैं नहीं चाहता बाबर भाई रन बनाए, सच बात बताओ, मेरा फेवरेट बंदा, फिर भी मैं नहीं चाहता। पाकिस्तान में जितने भी कोहली फैंस हैं ना, आप उनसे पूछवा लो, वो बोलेगा यार जितना मारे ठीक है यार, मतलब मतलब एक तो नलायकी की जो चीज होती है ना, उसका हद पार करके रखा हुआ है। और आज जितने भी यूट्यूबर है ना पाकिस्तान का, आप उठा के देख लो किसने virat kohli के इस इनिंग को जो है क्रिटिसाइज किया। इंडियन मीडिया कर रही है, इंडियन मीडिया कर रही है, और सवाल भी खड़े कर रहे हैं कि अगर आप इसी ओल्ड स्कूल की तरह आप बल्लेबाजी करोगे तो टीम की लंका लगनी तय है। और नॉकआउट राउंड में तो हम लोग वैसे भी हारते हैं, और हर बार की यही कहानी है कि आप कोई ना कोई एक आइकॉनिक इनिंग खेल जाते हैं, उसके बाद जब मेन मैच में मारने की बारी आती है उस मैच में लग जाती है, या आपकी लगती है पूरी टीम की लग जाती है। आज virat kohli ने नहीं रन बनाया, मैंने भी वीडियो बनाया, मुझे मन नहीं कर रहा था ट्रोलिंग करने का यार, अपना बंदा है, लेकिन मैं एक बाबर और विराट की जगह पे रख के मैं कर रहा हूं। रिएक्शन क्या होता है लोगों का, अगर आज 16 बॉल पे 22 रन babar azam बनाता तब देखते आप रिएक्शन, तो यही होता एजेंडा। मैंने तो आज तक नहीं बोला भाई मैं क्रिकेट एक्सपर्ट हूं, मैं तो सीधा बोलता हूं बाबर की तारीफ करके जो है ना मैंने अपनी दुकान चलाई हुई है, मैं तो बाबर का फैन हूं। अब मेरे को बोलो कि व्यूज के लिए करता, मैं मुंह पे बोलता हूं, लेकिन इतना हैसियत है ना बोलने का, इतना सच्चाई है कि पैसा कमा भी रहा हूं ना बाबर के नाम पे पैसा कमा रहा हूं, मुंह पे बोल रहा हूं मैं, ये एक्सेप्ट भी करता हूं और ये बाबर के फैंस मुझे जानते भी है। बीबीएन रिचर्ड्स ने खुद बोला है विराट babar azam के बारे में, he is the best white ball player in the cricket history, in the cricket history with Virat Kohli. ये उनकी जुबान है, मैं खुद स्टेटमेंट निकाल के दिखा सकता हूं।
रूल सबके लिए एक होने चाहिए, चाहे वो क्रिकेट की दुनिया हो या आम जिंदगी। एक शख्स के लिए कुछ और और दूसरे के लिए कुछ और, बिल्कुल गलत और ज्यादती वाली बात है। कल आईपीएल में virat kohli की टीम एक बार फिर मैच हार गई और virat kohli भी कल के मैच में फ्लॉप रहे। 16 बॉलों पे उन्होंने 22 रन की इनिंग खेली, लेकिन पाकिस्तान से किसी ने भी virat kohli के कल के मैच पर फ्लॉप होने पर वीडियो नहीं बनाई। और अगर यही काम babar azam करते तो दूसरों को तो छोड़ ही दो, हमारे मुल्क के यूट्यूबर्स, फॉर्मर क्रिकेटर्स, मीडिया babar azam के इस एक मैच के लिए चीथड़े उड़ाकर रख देते। ऐसा क्यों है? babar azam के जो हमारे मीडिया ने, फॉर्मर क्रिकेटर्स ने और हमारे चंद यूट्यूबर्स जो खुद को क्रिकेट का तज्जिया निगार कहते हैं, एक अलग ही रूल सेट किए हुए हैं। जब अपने ही लोग अपने ही क्लास के खिलाड़ी को क्रिटिसाइज करेंगे तो दूसरे तो करेंगे ही। हम पहले ही अपने खिलाड़ी को तंज के निश्तर मार मार के इतना जहनी तौर पर टॉर्चर कर देते हैं कि वो बेचारे परफॉर्म करे तो कैसे करें। खैर, अब तो हमारे क्रिकेटर्स भी इस तरह की criticism को सुन सुनकर इन बातों के आदी हो गए हैं। लेकिन ऐसा है ही क्यों? क्या महज चंद पैसों के लिए, अपनी दुकान चमकाने के लिए हम किसी को भी उठकर कुछ भी कह सकते? शर्म आनी चाहिए हमारी मीडिया के उन लोगों को, उन फॉर्मर क्रिकेटर्स को, उन गिनती के यूट्यूबर्स को। जाहिर सी बात है, ऐसे लोगों का ज़मीर तो होता नहीं है और ना खुद की इज्जत, और जिसकी खुद की इज्जत ना हो वो दूसरों को क्या इज्जत देंगे। मैं ये नहीं कहती कि सब के सब ऐसे ही हैं, ज्यादातर लोग babar azam हो या दूसरे हमारे क्रिकेटर्स उनको इज्जत देते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, ये हमारे मुल्क की शान है। लेकिन जो लोग ऐसा करते हैं बड़े बेशरम हैं। अल्लाह इन सबको हिदायत दे। मेरी दुआएं मेरे मुल्क के सब खिलाड़ियों के साथ है कि वो इस दफा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेहतरीन परफॉर्मेंस देखकर ट्रॉफी उठाकर अपने घर ला सके। आप लोग को इस बारे में क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप लोग को मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आने वाली मजीद वीडियोस के लिए मेरे बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ मत भूलें।